Prashant Kishor की बिहार की राजनीति में हालत ऐसी हो गई कि सोना को वो छूते हैं तो मिट्टी हो जाती है। उन्होंने कहा कि भाई मुख्यमंत्री हमको बनना है, हमारी पार्टी की 200 से अधिक सीटें आएंगी, लेकिन हालात ऐसे होंगे कि जिस उम्मीदवार को उन्होंने चुनावी मैदान में उतारा वो मैदान में उतरने के लायक भी नहीं है। आखिरकार इतने बड़े राजनेताओं के साथ बैठने वाले Prashant Kishor का यह दावा कि हमने प्रधानमंत्री से लेकर के मुख्यमंत्री बनाया, लेकिन अपना एक उम्मीदवार सलीके से न खड़ा कर पा रहे हैं, न उनकी जो सियासी लियाकत होती है वो जांच और परख नहीं पा रहे हैं। कहा यह जा रहा है कि एसके सिंह को उन्होंने Tarari से उम्मीदवार बनाया, सबसे पहले घोषणा की, कहा कि ये देश की सेवा कर चुके हैं, अब समाज की सेवा करेंगे सियासत में आकर के। लेकिन कहा यह जा रहा है कि वो बिहार के वोटर ही नहीं है, तो भाई वो चुनाव कैसे लड़ सकते हैं? नियम के अनुसार यह है कि अगर कोई लोकसभा का चुनाव लड़ता है तो उसे पूरे भारत में किसी भी इलाके का नागरिक होना शर्त है। वो कहीं का भी वोटर होगा, वो चुनावी मैदान में किसी भी लोकसभा से अपनी दावेदारी और अपनी उम्मीदवारी तय कर सकता है। उसी तरह से नियम है कि बिहार विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए आपको उस राज्य का नागरिक, उस राज्य का वोटर होना शर्त है। लेकिन एसके सिंह के मामले में यह है, जो खबरें अलग-अलग चल रही है उस खबर को मैं विस्तार से आपको बता रहा हूं कि दरअसल कानून या नियम यह कहलाता है कि अगर आपको विधायक का चुनाव लड़ना है तो आपको उस राज्य के किसी भी हिस्से का वोटर होना जरूरी है। जैसे मैं आपको मिसाल के तौर पर बताऊं कि राघोपुर से तेजस्वी यादव चुनाव लड़ते हैं और वो वोटर है patna के, वेटनरी ग्राउंड में वो वोट डालते हैं, उसी इलाके के हैं जो 10 नंबर, अ, लालू प्रसाद यादव और राबड़ी देवी का सरकारी आवास है, वो उस इलाके के वोटर है, तो वो कहीं से भी पूरे बिहार में कहीं से भी नॉमिनेशन भर सकते हैं। जैसे उनके भाई तेज प्रताप यादव वोटर यहाँ के हैं, लेकिन वो हसनपुर से, समस्तीपुर से विधानसभा का चुनाव लड़ते हैं। लेकिन एसके सिंह के मामले में पीके के जो उम्मीदवार है उनके मामले में यह है कि वो दिल्ली में रहा करते थे, तो वो दिल्ली में ही वो उनकी नागरिकता दिल्ली की है, यानी वही वोटर लिस्ट में नाम है, हमेशा से वोट उन्होंने गिराया। अब वो चुनाव लड़ने के लिए यहां आ गए, इस नियम की उन्हें जानकारी नहीं थी, या Prashant Kishor सीधे हवाबाजी में पतंग उड़ाते हैं, उन्हें पता ही नहीं है कि भाई जब समंदर खाली होता है तो उसमें मुर्दे होते हैं, लेकिन जब पानी होता है तो उसी मुर्दे को बाहर ले जाता है। राजनीति में इतनी लंबी चौड़ी बात करने वाले Prashant Kishor का की सियासी किरकिरी होती नजर आ रही है। कह रहे हैं कि भाई आप कैसे लोगों को प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री बनाया करते थे, आपके उम्मीदवार का एक बायोडाटा आप चेक नहीं कर पाए कि भाई ये चुनाव लड़ने के लायक है भी या नहीं है, या चुनाव से पहले ही निष्क्रिय हो जाएगा। तो एक बड़ा सवाल है Prashant Kishor की राजनीति पर कि आखिरकार वो हड़बड़ाहट में किसी को भी उम्मीदवार बना देते हैं, कोई भी उम्मीदवार उनके सामने आ जाता है। जन सुराज और सच्ची सोच, सही चुनाव, ये सब, अ, जो उनके लोग हैं वो कहते रहे हैं। लेकिन दरअसल Prashant Kishor के जो उम्मीदवार एसके सिंह खड़े हुए हैं, कहा यह जा रहा है कि ऐसी ही औरत है कि शादी से पहले ही वो बेवा हो गई, विधवा हो गई, यानी चुनावी मैदान में उतरना था, रोड शो करना था, नॉमिनेशन नामांकन दाखिल करना था, लेकिन उससे पहले ही ये कहा जा रहा है कि उन्हें उम्मीदवार दूसरा लाना होगा, वहां पर किसी दूसरे उम्मीदवार को उस चुनावी मैदान में उतारना होगा। सबसे पहले घोषणा करने वाले Prashant Kishor के उम्मीदवार सबसे पहले मैदान से बाहर हो रहे हैं और वो उनकी गलती की वजह से हो रहा है।